आजकल बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि piles है, बवासीर है, कुछ ना कुछ दिक्कत है और बहुत सारे लोग तो आ, कई बारी बहुत लेट रिपोर्ट करते हैं, लेकिन फिर भी कोई प्रॉपर उन्हें समझ नहीं आता कि आखिर piles, बवासीर क्यों हो गया, भगंदर क्यों हो गया, फिस्टुला क्यों हो गया। लेकिन एक सवाल है लगातार लोग जो पूछते हैं और एक बहुत कॉमन सा रिलेवेंट सवाल है कि क्या एसिडिटी बवासीर पैदा करती है? क्या बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड खाने से लोगों को बवासीर पैदा होता है? क्या ये एसिडिटी के कारण होता है या फिर इसके पीछे कुछ और दूसरे कारण है? देखो, एसिडिटी का जो मसला है वो सीधा सा ये है कि एक मात्रा में यदि आपको एसिड बन रहा है तो वो ठीक है, एसिड बनना भी चाहिए और उसका अपना एक फिजियोलॉजिकल एक मेटाबॉलिक फंक्शन भी है और वो इम्पोर्टेंट भी है। लेकिन आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड खाते हैं, जैसे कि आजकल आपने देखा है कि कुछ फूड ब्लॉगर तो मतलब फूड की जो प्लेट है उसको सजा के लाखों रुपए कमाते हैं और दुनिया भर में आ, मतलब स्पेशली india में तो बहुत ज़्यादा स्ट्रीट फूड का एक चलन है और वो आ, फूड को और बटर को या घी को या उसकी ब्यूटी को ऐसे प्रेजेंट करते हैं, ऐसे दिखाते हैं कि वो बहुत अच्छा फूड है, उसमें बहुत अच्छा न्यूट्रिशन है। तो बहुत ज़्यादा सुंदर दिखने वाला खाना या बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखने वाला फूड सुंदर हो इसकी गारंटी नहीं है। और जो फूड बहुत ज़्यादा सुंदर अट्रैक्टिव दिखता है आपको, मैक्सिमम टाइम देखा जाता है कि वो आपके लिए अच्छे न्यूट्रिशन वाला नहीं होता, वो हेल्दी नहीं होता, इजीली डाइजेस्टेबल नहीं होता। तो आप खाने का चुनाव बड़े सावधानी से करिए। बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड लाइक पराठा, शाही पनीर, बटर पनीर और ये चिकन मटन जो मतलब बहुत ज़्यादा चलन है जिसका, तो इस तरह के खाने से आपको बहुत ज़्यादा एसिड फॉर्म्ड होगा। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब आप कोई भी एसिडिक फूड लेते हैं, जैसे कि चाय कॉफ़ी है आपका, कोई पैक्ड फूड है, स्मोक आप जब करते हैं, कोल्ड ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक आप पीते हैं, और इस कैटेगरी का यदि आप खाना लेते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपका पीएच लेवल लगभग सेवन टू एट तक जो आपका पेट का पीएच लेवल है वो रीच कर जाता है। इसका दूसरे शब्दों में मतलब ये है कि जैसे ही फूड आपका पेट को में पहुंचता है, ड्यूडेनम में पहुंचता है, तो बहुत सारे जो एसिड्स हैं उधर रिलीज़ होते हैं और एसिड के कारण आपका डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है। तो ऑलरेडी एक एसिड आपके पेट के अंदर है और दूसरा एसिडिक फूड आप यदि डा-, डालेंगे पेट में तो एक स्ट्रॉन्ग एसिडिक वेस्ट बनता है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड बनता है, मतलब जो आपका पीएच लेवल है वो आपका आठ तक लगभग रीच कर जाता है। यानी कि सेवन और एट यदि पीएच आपके पेट का रहेगा तो आपका पेट छोड़िए वो आपके हड्डियों को भी गला सकता है।
वो आपके पेट में अल्सर पैदा कर सकता है। अब इससे होता क्या है, इससे प्रॉब्लम ये होती है कि जब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिडिक इन्वायरमेंट आपके पेट के अंदर होता है तो आपका जो एनोरेक्टल पैसेज है उसको दो चीज़ों से बड़ी प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा फैट और बहुत ज़्यादा एसिड। यदि आप बहुत ज़्यादा फैट वाला खाना खाते हैं, बहुत ज़्यादा आप एसिडिक फूड लेते हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि लेट एंड अर्ली आपको Piles होना ही है। आपको मस्से होंगे, दाने होंगे, उसमें ब्लीडिंग होगी। और बहुत सारे लोगों ने इस बात को ना एक्सेप्ट कर लिया है। बहुत सारे लोग तो यहाँ तक भी बोलते हैं कि जैसे औरतों को मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, ऐसे ही आदमी को Piles होता है। देखो, मेंस्ट्रुअल साइकिल एक हार्मोनल फिजियोलॉजिकल क्लीनिंग है जो फीमेल्स की बॉडी में होती है, लेकिन Piles एक बीमारी है और एक ऐसी बीमारी है कि जो भयंकर रूप रूप ले लेती है। उससे आपको पेन होता है, ब्लीडिंग होती है और बहुत अनईजीनेस रहता है, कॉन्स्टिपेशन होता है, पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता, आप बैठ नहीं पाते, आपको दुखन रहती है, आपको दर्द रहता है। तो इससे यदि आपको बचना है तो आपको पहले अपने बॉडी का जो एसिडिक लेवल है उसको कम करना होगा। यानी कि आपके बॉडी का जो लेवल है वो छः से साढ़े छः के बीच यदि आपका स्टोमक का पीएच रहता है तो ये बहुत एक्सीलेंट है। आप अपने फूड में फाइबर पुश करिए, आप एल्कलाइन फूड लीजिए या नॉर्मल पीएच वाले फूड लीजिए, जैसे कि आपका पपैया है, नाशपाती है, सेब है, अमरूद है, ये आप खाइए, इसबगोल आप खाइए, आप दही खाइए, आप अच्छे से आप स्प्राउट लीजिए, अंकुरित जितने भी दालें हैं वो आप खाइए, ये सब आपको मदद करेंगी। तो जितना आपका पेट नॉर्मल रहेगा, देखो तीन चीज़ें हैं, जैसे वात पित्त कफ, ऐसे ही एसिड, बेस एंड आपका अल्कलाइन। तो ना ही तो बहुत ज़्यादा एसिडिक होना ठीक है, ना ही बहुत ज़्यादा एल्कलाइन होना ठीक है। आप एक न्यूट्रल नॉर्मल पोजीशन लीजिए। आपका यदि पेट का पीएच लगभग 6.5 के आसपास रहेगा तो you will be completely all right. ना तो उससे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी और आपकी जो बीमारी होने का रिस्क है वो भी कम हो जाएगा। तो ये जो आप स्ट्रीट फूड या बहुत ज़्यादा ऑयली स्पाइसी फूड या बहुत ज़्यादा चिली वाला जो खाना या बहुत ज़्यादा गरम मसाले वाला जो खाना आप खा रहे हैं, इससे आप समझ लीजिए कि आप हाइपर एसिडिक स्टेट को बिलोंग करेंगे आपका पेट, और फिर ग्रेजुअली कुछ दिन के बाद एक्सेसिव एसिड फॉर्मेशन से और फैट के डिपोजिशन से या फैट के कलेक्शन से आपको कॉन्स्टिपेशन डेवलप होगा और उसके बाद की जो नेक्स्ट स्टेज है फिर वो Piles वाली होगी। तो इस यस Piles से बिल्कुल बचा जा सकता है, लेकिन आपको ये सारी चीज़ें ठीक करनी होंगी। लेकिन फिर भी आपको कोई किसी तरह की तकलीफ़ है, सिम्टम्स है, तो आप व्हाट्सएप करके हमें मैसेज से अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, online as well as personal, फिर आके आप मिल भी सकते हैं। Thank you very much and take care yourself.